प्रिधान मंत्री नरियंद्र मोदी इन दिनों रूस के दोरे पर हैं आज वो यहां से आस्ट्रिया के लिए रवाना भी हो गए रहों पहुँच भी गए सेंट अंड्रियू के पहर हॉल में ने कही यह बड़ी बाता है यहां अभार वियक्त करते हुए पीयम ओधी ने कहा कि यह सम्मान सिर्फ मेरा सम्मान नहीं है बलकी 140 करोड भारत वासियों का सम्मान है भारत और रूस की सदियों पुरानी गहरी मित्रता का यह उधारन है यह ह करीब ढ़ाई दशक्स से आपके नितरत्वे में भारत रूस के सम्मंद सभी दिशाओं में मजबूत हुए हैं और हर बार नहीं उचाईयों को हासिल करते रहे हैं इसके बाद देशवासियों को यह जानने की लालसा हुई कि आखिर यह सम्मान है क्या जानकारी के लिए बता दें कि आउडर ऑफ सेंट एंड्री दा पॉस्टिल रूस में वीर्ता का सरवोचा देश है इसे जार पीचु दग्रेट ने 1608 में सेंट एंड्रू के सम्मान में शुरू किया था सेंट एंड्री ईशु के बाद पहले संथे को रूस का संग्रक्षक संत माना जाता है यह सम्मान मूल रूप से रूस के उतकरष्ट नागरिक और सेन्य में उतकरष्ट काम करने वाले और राज्य के लिए आसाधरन सेवा के लिए व्यक्तियों को पुरुस्कृत करने के लि जैसा सिंबल है 1917 में रूसी क्रांती के बाद इस आदेश को समाप्त कर दिया गया था लेकिन सोवियत काल के बाद इसे फिर से शुरू किया आज भी रूसी संग में इसे सम्मानित किया जाता है जो उच्छ सम्मान और विशिष्टा के प्रतीक के रूप में अपने इसके माइन नरेंद्र मोधी को भारत और रूस के बीच साज़दारी और मित्रता को बढ़ावा देने के उनके उत्तकरश्ट प्रयासों के लिए रूस का सरवोच राज्य पुरुसकार और ऑफ सेंट एंड्रुदा पॉस्टल दिया गया है तो आपकी रशी और भारत की मि राए हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता है और ऐसी तमाम अपडेट्स और खबरों के लिए जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ